नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Treyankush learning चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कहानी, hindi story, शेर और तीन बैल। तो चलो शुरू करते हैं। एक बार की बात है, तीन बैल आपस में बहुत अच्छे दोस्त थे। वे साथ मिलकर घास चरने जाते और बिना किसी राग द्वेष के हर चीज़ आपस में बांटते थे। एक शेर काफ़ी दिनों से उन तीनों के पीछे पड़ा था, लेकिन वह जानता था कि जब तक ये तीनों एकजुट हैं तब तक इनका कुछ नहीं बिगड़ सकता। शेर ने उन तीनों को एक दूसरे से अलग करने की चाल चली। उसने बैलों के बारे में अफवाहें उड़ानी शुरू कर दी। अफवाहें सुन सुनकर उन तीनों के बीच गलतफहमी पैदा हो गई। धीरे धीरे वे एक दूसरे से जलने लगे। आखिरकार एक दिन उनमें झगड़ा हो ही गया और वे अलग-अलग रहने लगे। शेर के लिए यह बहुत अच्छा अवसर था। उसने इसका पूरा लाभ उठाया और एक एक करके तीनों को उसने मार डाला और खा गया। शीर्षक शीर्षक है एकता में ही शक्ति होती है। अगर एकजुट होकर रहेंगे तो कभी कोई कुछ नहीं कर सकता, लेकिन अगर अलग-अलग हो गए तो ही लोगों को फ़ायदा मिलता है कि बुरा करने के लिए। इसलिए हमेशा एकता बनकर ही रहे, एकता में ही शक्ति होती है। धन्यवाद।